हेलो बच्चों, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे structure of sperm. ठीक है, structure of sperm की अगर हम बात करते हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यानी structure of sperm की बात अगर हम करें, कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा भी गया है, है ना, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। चलिए हम बात करेंगे स्पर्म के स्ट्रक्चर की। तो बच्चों अगर हम स्पर्म के स्ट्रक्चर की बात करें तो ये बहुत ही माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है। मतलब इसका स्ट्रक्चर हम ऐसे नॉर्मली आइज से नहीं देख सकते, इसको सिर्फ और सिर्फ माइक्रोस्कोप से देख करके ही इसके स्ट्रक्चर को बनाया गया या देखा गया, फिर उसके बाद में इसको प्रिंट किया गया। ठीक है, तो ये एक माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है। हम यहाँ पर बात करते हैं तो ये हमारा कुछ स्पर्म का स्ट्रक्चर दिख रहा है। और जो स्पर्म का स्ट्रक्चर होता है बेसिकली उसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। इसमें क्या आ जाता है, हेड, नेक और टेल, तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड डिवाइड करते हैं। ठीक है, हेड पार्ट कौन सा होता है, तो जो ऊपर का पार्ट होता है वो हेड होता है। यहाँ पर ये वाला जो पार्ट होता है वो नेक होता है, ये गर्दन होता है, मतलब ये नेक पार्ट इसको बोलते हैं, और ये मिडिल पीस पार्ट होता है। और ये जो पीछे का ये जो पूंछ तरीके से दिख रहा है, ये टेल जो दिख रही है, इसको टेल बोलते हैं। ठीक, अब इसमें होता क्या है, तो स्पर्म को चारों ओर से एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन कवर करती है। ठीक, उसके नीचे यहाँ पर ये वाला जो ऊपर का जो पार्ट होता है इसको हम लोग एक्रोसोम बोलते हैं। एक्रोसोम के बाद में ये हमारा न्यूक्लियस पार्ट होता है, और उस न्यूक्लियो पार्ट न्यूक्लियस में क्या होता है, क्रोमोसोमल मटेरियल भी भरा होता है। ये नेक पार्ट होता है, ये मिडिल पीस पार्ट होता है, और यहाँ पर जो ये मिडिल पीस पार्ट होता है इसमें पाया जाता है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया, माइटो माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, क्या पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, और ये माइटोकॉन्ड्रिया मोटिलिटी प्रोवाइड करता है, यानी जो स्पर्म होता है वो जो चलता है ना आगे की ओर, तो उसको चलने के लिए एक प्रकार से एनर्जी प्रोवाइड करता है, ये एनर्जी सोर्स होता है, और पीछे टेल भी इसको आगे की ओर बढ़ने में हेल्प करती है। ठीक है, तो बच्चों अगर बात करते हैं mitochondria sorry structure of sperm की, तो फर्स्ट पॉइंट है कि it is a microscopic structure composed of head, neck, tail and middle piece. तो स्पर्म हमारा क्या होता है बच्चों, ये जो स्पर्म आपको दिख रहा है ये एक माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है, और इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, हेड हेड, नेक और एक बीच में और पार्ट हो जाता है ये मिडिल पीस और टेल में। ठीक है, कह सकते हैं हम चार पार्ट में इसको डिवाइड कर दिए। ठीक, अब plasma membrane envelop the whole body of sperm.
अब यहाँ पर बात करते हैं जो स्पर्म होता है, इस स्पर्म के चारों ओर यहाँ पर ये एक मेम्ब्रेन बॉडी होती, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बॉडी होती है, जो यहाँ पर क्या करती है, स्पर्म को चारों ओर से प्रोटेक्ट करने का काम करती है। इसको बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, यानी स्पर्म है, स्पर्म के चारों ओर एक मेम्ब्रेन है और वो मेम्ब्रेन क्या करती है, स्पर्म को प्रोटेक्ट करती है। The sperm head contains a large elongated haploid nucleus. ठीक है बच्चों, अगर हम स्पर्म की बात करते हैं तो स्पर्म का जो हेड पार्ट होता है उसमें एक लार्ज बड़ा सा न्यूक्लियस होता है। ठीक है, हेड पार्ट में स्पर्म के क्या होगा, न्यूक्लियस होगा। और कैसा न्यूक्लियस, तो ये एक हैप्लॉइड न्यूक्लियस होगा। और उसी न्यूक्लियस में क्या होगा, यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर स्ट्रक्चर ये दिख रहा होगा। ये न्यूक्लियस के अंदर ही क्या होता है, क्रोमोसोमल जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो भी इसी न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है। The anterior portion is covered by cap like structure is called acrosome. जो इंटीरियर पोर्शन होता है बच्चों वो एक कैप लाइक स्ट्रक्चर से कवर्ड होता है जिसे हम लोग एक्रोसोम बोलते हैं। ठीक है, यानी जो इंटीरियर पार्ट होगा स्पर्म का हेड में वो एक्रोसोम के द्वारा कवर्ड होगा। Acrosome contain hydrolytic enzyme that help in dissolving membrane of an ovum for fertilization. Acrosome वो लेयर होती है जो स्पर्म जब ओवम से जा करके फर्टिलाइजेशन करता है तो एक्रोसोम ही सबसे पहले उस ओवम को टच करता है और एक्रोसोम क्या करता है, कई सारे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम का सेक्रीजन करता है जिससे वो ओवम को पेंट्रेट कर देता है, यानी ओवम की ऊपर की लेयर को डिस्ट्रॉय करके स्पर्म को अंदर ले जाने के, ले जाने का काम करता है। कैसे बच्चों, जैसे ये एक स्पर्म जा रहा है और यहाँ पर है ओवम, ठीक है, तो स्पर्म का जो आगे का पार्ट होता है इसी को एक्रोसोम बोलते हैं, ठीक। और एक्रोसोम में होता क्या है कि यहाँ से कई सारे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं। तो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम करते क्या हैं, तो ये एक्रोसोम जैसे ही इस ओवम से टकराएगा, यहाँ से ओवम से टकराएगा तो ये एक्रोसोम हाइड्रोलाइटिक एंजाइम का सेक्रीजन करेगा और जब सेक्रीजन करेगा तो ओवम के चारों ओर की ये जो वॉल होती है इसको तोड़ देता है और तोड़ने के बाद में ये ओवम के अंदर चला जाता है और ओवम के अंदर जाने के बाद में ये फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस हो जाती है, ठीक है। The middle piece process numerous mitochondria which produce energy for the movement of tail and facilitate sperm motility essential for the fertilization.
बच्चों यहाँ से आएंगे हम, नीचे का जो पार्ट है वो हमारा मिडिल पीस पार्ट है। अब मिडिल पीस पार्ट में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ठीक है। अब माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग बोलते क्या हैं, तो इसको power house of the cell बोलते हैं। तो यहाँ पर स्पर्म में क्या होता है कि इस मिडिल पीस पार्ट में जो माइटोकॉन्ड्रिया होगा वो माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है कि यहाँ से एनर्जी प्रोवाइड करता है, यहाँ पर टेल को एनर्जी प्रोवाइड करता है, जिससे ये क्या करता है, एनर्जी मिलते ही ये स्पर्म को आगे की ओर भेजने का काम करता है। तो स्पर्म देखा होगा, ये स्पर्म है अगर, तो ये कुछ टेल पीछे होती है तो स्पर्म आगे की ओर मूवमेंट करता है, आगे की ओर चलता है। तो चलने में जो यहाँ पर मिडिल पीस पार्ट में जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। और जब एनर्जी प्रोवाइड करता है तो ये टेल क्या करती है, इस माइटो इस स्पर्म को आगे की ओर भेजती है, जिससे वो मोटिल होता है, मतलब आगे की ओर बढ़ता जाता है। आगे बात करेंगे, the human male ejaculate about 200 to 300 million sperm during coitus. Coitus का मतलब होता है जब सेक्सुअल रिलेशन होता है, जब सेक्सुअल रिलेशन में मेल फीमेल सेक्स करते हैं तो उस टाइम पे जो प्रोसेस होती है उसे क्वाइटस बोलते हैं। और क्वाइटस के टाइम में जो मेल होता है बच्चों वो 200 से 300 मिलियन स्पर्म निकालता है, ठीक है। आगे बात करेंगे बच्चों यहाँ पर कि sperm released from the semi seminiferous tubule. तो आपको पता है कि टेस्टिस है, टेस्टिस के अंदर यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर होगा, है ना, टेस्टिकुलर लोब होंगे और टेस्टिकुलर लोब के अंदर ही क्या होते हैं, हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होते हैं। इसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से ही स्पर्म यहाँ से रिलीज किए जाते हैं, यहीं से इसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से स्पर्म रिलीज किए जाते हैं, ट्रांसपोर्टेड बाय एसेसरी डक्ट। तो यहाँ से जो स्पर्म आगे की ओर ट्रांसपोर्ट किए जाएंगे वो एक एसेसरी डक्ट होगी जिसके द्वारा यहाँ टेस्टिस से स्पर्म आगे की ओर जाते हैं। Seminal plasma along with the sperm constituent of the semen, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था हमारा, स्पर्म का स्ट्रक्चर कैसा होता है और स्पर्म कैसे आ, किसी ओवम को पेनिट्रेट करता है, यानी उसके अंदर कैसे जाता है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हमने यहाँ पर स्पर्म के बारे में आज के लेक्चर में बहुत ही अच्छे तरीके से समझा। और अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा। Thank you for this class.